हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, घर में होंगे, कुशल मंगल से होंगे। तो चलिए करते हैं आज के दिन की शुरुआत। बहुत सारे पेरेंट्स मुझसे ये बात करते रहते हैं, हमारा बच्चा ये नहीं करता, हमारा बच्चा वो नहीं करता। आप उसको करने ही नहीं देते हैं। सच बात तो यही है। आप जब तक बच्चे के लिए आप एक ढाल बन के खड़े रहोगे ना, वो कभी भी कोई भी चीज़ सीख नहीं सकता। तो उसको सिखाने के लिए हमें अपने आप को बदलना होगा। तो चलिए एक कहानी के ज़रिए मैं आपको सिखाना चाहती हूँ या बताना चाहती हूँ कि किस तरीके से आप अपने बच्चे को इंडिपेंडेंट बनाएंगे। तो चलिए आज की कहानी हम शुरू करते हैं। एक बार एक आदमी अपने गार्डन में टहलते हुए किसी टहनी से लटका हुआ एक तितली का कुकून देखता है। कुकून तो आप सबको पता होगा, जब तितली छोटे बच्चे के फॉर्म में होती है तो कुकून के अंदर होती है, फिर वो बाहर निकलती है तो तितली बन जाती है। ठीक है, हर रोज़ वह आदमी उसे देखने लगता है और एक दिन उसने नोटिस किया कि उस कोकून में से एक छोटा सा छेद बन गया है और उस दिन वह वहीं बैठा रहा। वो देखना चाहता था कि किस तरीके से तितली उसके बाहर निकलती है और उसने देखा कि तितली बाहर निकलने की कोशिश तो कर रही है पर वो निकल नहीं पा रही है। उसको बहुत दया आई। उसने देखते देखते ही उसने मन बना लिया कि निश्चय कर लिया कि उस तितली की वह मदद करेगा। उसने एक कैंची उठाई और कोकून की ओपनिंग को इतना बड़ा कर दिया कि तितली बहुत आसानी से बाहर निकल आई। तितली बिना किसी संघर्ष के आसानी से बाहर तो निकल आई, पर उसका शरीर सूजा हुआ था और पंख सूखे हुए थे। वो आदमी तितली को यही करके देखता रहा कि तितली कब उड़ेगी और वह उसको देख के खुश होगा, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उसके उल्टा बेचारी तितली कभी उड़ ही नहीं पाई और उसने अपनी बाकी की ज़िंदगी इधर उधर घिसटते हुए बिता दी। वो आदमी अपनी दया और जल्दीबाजी में ये नहीं समझ पाया कि दरअसल कोकून से निकलने की प्रक्रिया को प्रकृति ने इतना कठिन इसलिए बनाया है ताकि ऐसा करने से तितली के शरीर में मौजूद तरल पंख तरल उसके पंखों में पहुंच सके और छेद से बाहर निकलते के साथ ही वो उड़ने लगती है। वास्तव में कभी-कभी हमारे जीवन में संघर्ष ही वो चीज़ होती है जिसकी हमें सचमुच आवश्यकता होती है। यदि हम बिना किसी स्ट्रगल के सब कुछ पाने लगे तो हम भी एक अपंग के समान हो जाएंगे। बिना परिश्रम और संघर्ष के हम कभी उतने मजबूत नहीं बन सकते जितनी हमारी क्षमता है। इसलिए जीवन में आने वाली कठिनाई, आने वाले कठिन पलों को सकारात्मक दृष्टिकोण से देखिए। वो आपका कुछ, आपको कुछ ऐसा सिखा जाएंगे जो आपकी ज़िंदगी की उड़ान को पॉसिबल बना देंगे। तो आप लोगों ने सुना, इसीलिए कहा जाता है कि हमें बच्चों को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए पहले अपनी नज़र के सामने उनको सिखाना चाहिए। ये नहीं करना चाहिए नहीं तुमसे ये काम नहीं होगा, तुम ये नहीं कर सकते हो। आप उसको मोटिवेट करिए, उसकी क्षमता के अनुसार उसे वो कार्य करने दीजिए। ज़रूरी नहीं कि स्टडी ही हर वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्टडी करते रहेगा करता रहेगा बच्चा, पढ़ना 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 पढ़ने से ही वो सब कुछ सीखेगा। पढ़ने के साथ साथ पे एक्टिविटीज़ भी बहुत ज़रूरी होती हैं, उससे भी बच्चा बहुत कुछ सीखता है।
Hello everyone, welcome back to our channel Pooja's Corner और मैं हूँ पूजा। तो अभी आप लोगों ने देखा मैं जूस पी रही थी। एक्चुअली क्या है ना, मुझसे ना अनार नहीं खाया जा रहा है और जो कि बहुत अच्छा है इस टाइम पे मुझे खाना। तो उसके लिए हम लोगों ने एक उपाय निकाल लिया है कि उसका मैं जूस बना के मम्मा बना के मुझे दे देती है। और मैंने कुछ स्प्राउट्स भी बनाए हैं, उसको मैं दिखा देती हूँ आपको। ये, ये देखो हमें कितना अच्छा अंकुरित हो गया है। ये ये बहुत अच्छा अंकुरित हो गया। अब इसको मैं और मम्मा दोनों लोग खाएंगे। खाओगी अब भी? यहाँ पे मम्मी ने देखो ये स-, सलाद के लिए काट दिया है। लौकी की एक सब्जी बनी है और ये चटनी बन गई है सिल में पीस के। ये और
ये कल मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स लेके आई थी जिसमें मैंने लिया था छुहारे। ये बहुत अच्छे लगते हैं, दूध में इसको अच्छे से डिप करके सुबह खाओ, बहुत बढ़िया लगते हैं। और यहाँ पे लिया है मैंने पिस्ता, पिस्ता भी बहुत अच्छा लगता है। और <laughs> यहाँ पे है काजू और ये है अंजीर। अंजीर मेरा पहला, मतलब मेरा पहला एक्सपीरियंस है इसको खाने का, तो बहुत अजीब सा टेस्ट लग रहा है, लेकिन फिर भी मैं इसको खाऊंगी। और ये सारी चीज़ें मैं कल लेके आई हूँ। अखरोट मेरा अभी रखा हुआ था, तो ये सारी चीज़ें मैं मॉर्निंग में लेती हूँ। तो मॉर्निंग का रूटीन मैं कभी शेयर करूँगी आपके साथ। और मम्मा यहाँ पे कुछ कर रही है। कि घर की जो है वो बड़ी सूख गई है। ये नीचे जो भाभी लोग रहती हैं उन लोगों ने बड़ी बनाई है, तो उनकी बड़ी अब सूख रही है। तो इस टाइम पे बड़ी का ही मौसम है। अब तो बहुत जल्दी ना गोभी की भी बड़ी बनने वाली है। तो देखती हूँ यदि बनती है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और हम मम्मा यहाँ पे आ गए हैं, पापा उधर पे लगे हुए हैं। देखो बैठ के ना, आप लोगों को क्या लग रहा है पापा क्या कर रहे हैं? पापा मोबाइल कान में लगा के कुछ सुन रहे हैं। <laughs> तो यही उनका रूटीन रहता है, सुबह छत पे आ जाते हैं और धूप में बैठे रहते हैं। उनको धूप बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, सबको ही अच्छी लगती है। और ये देखो आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या कर रहे हैं ना। और घर में ना पापा जब तक रहते हैं तो छत तो बिल्कुल साफ़ ही रहती है, क्योंकि ऑल टाइम इसमें इसकी सफाई वो करते रहते हैं। और यहाँ पे देखो हम और मम्मा बैठ गए हैं और थोड़ा सा स्प्राउट्स खाएंगे और थोड़ी बातें करेंगे। तो धूप का इस समय पे मज़ा ही अलग होता है। तो मॉर्निंग में हम लोग यहीं पे चले आते हैं। और विटामिन डी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, सबको लेनी चाहिए, पर बारह बजे के बाद की धूप बहुत तेज़ हो जाती है। तो मैं तो कहती हूँ बारह बजे तक आपको धूप लेनी चाहिए। वैसे तो दस बजे तक की धूप लेनी चाहिए, लेकिन ठंड में बारह बजे तक फिर भी चल जाएगा। और इसके बाद जाके फिर खाना पीने में लगेंगे, तो खाना पीना बनेगा।
कभी-कभी लगता है ना कि मैं इतनी मतलब मुझसे क्यों शांत नहीं रहा जाता। मैं बहुत सारे लोगों को देखती हूँ ना, पूरा दिन उनका इधर-उधर में ही टाइम निकल जाता है, पर मुझे ना कुछ ना कुछ काम करना अच्छा लगता है। तो ये ये सब कहाँ से आया? ये सब मेरे पेरेंट्स से ही आया है। मेरे मम्मी-पापा भी ऐसे ही हैं, वो खाली बैठ ही नहीं सकते, कुछ ना कुछ उनके उनका चलता ही रहता है। तो ये देखो मम्मा यहाँ पे कुछ सिल रही है, तो इस टाइम पे मशीन तो ऐसी हो गई यूजुअल वाली, कुछ भी चीज़ सिलनी है मम्मी मशीन में थोड़ा सा कर दो, तो मम्मा को भी मज़ा आता है और हम लोगों का भी काम हो जाता है। और उसके बाद ना आज गैस सिलेंडर से ना बहुत ज़्यादा गैस निकल रही थी, तो वही मैंने पापा जी को बताया, तो पापा जी आए हैं यहाँ पे। देखो ये जो गैस का ऊपर वाला हिस्सा होता है ना, इसमें ना सिलेंडर में ऊपर में एक रबर लगी हुई होती है, वो रबर कभी-कभी पे ना कटी हुई होती है, जिससे ना गैस निकलती है। तो यदि आपके घर में भी ऐसा हो रहा होगा ना, तो इस रबड़ को आप इस तरीके कर से निकाल लीजिए और अब अपने खाली वाले सिलेंडर में चेंज कर दीजिए। खाली वाले सिलेंडर का निकाल के और भरे वाले में लगाइए, भरे वाले का खाली वाले में। तो हम लोग ऐसे ही करते हैं जब कभी भी होती है। और ये गैस लीकेज हो रही थी जो प्रॉपर तरीके से बन गई है, तो ये पापा जी इसको बना रहे हैं। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हो। तो वही मुझे लगा मैं आप सबको भी बता दूँ।
और करो और कर लो कर कर लो ऐसे।
तो देखिए सूर्यांश बाबू क्या कर रहे हैं, ये एक्सरसाइज कर रहे हैं, अपनी बॉडी बना रहे हैं और इनकी पैंट नीचे जा रही है और पैंट को नीचे से खींच रहे हैं जिससे इनका नीचे लेवल में आ जाए तो पीछे से निकल जा रहा है। <laughs> तो बस यही मस्ती करता रहता है ये, ऑल टाइम इसका कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। और ये सारे ड्राई फ्रूट्स मैं बॉक्सेस में भर के रख देती हूँ, सब सुबह सुबह मैं इनको ज़रूर लेती हूँ। तो ये मॉर्निंग रूटीन ही है मेरा एक तरह से कि सुबह जैसे मैं उठती हूँ ना, ब्रश व्रश करने के बाद, नहाने के बाद सबसे पहले मैं आती हूँ तो इनको ज़रूर खाती हूँ। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। यदि चैनल पे नए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करिए। Thank you for watching. मिलेंगे नेक्स्ट blog में और आप लोग ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए।